हेलो फ्रेंज और वेलकम टू पूनम्स किचिन आईए आज हम एक साउथ इंडियन डिश बनाते हैं इटली सामबर और नारियल की चट्टी सबसे पहले सामबर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तूवर की दाल ले ली है और इसे मैंने तीन पानी में वाश करके चार-पाच घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिया है अब हमें सामबर के लिए एक टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर दो टेबल स्पून सामबर मसाला एक टेबल स्पून नमक दो बड़े चॉप्ट अनियन एक टेबल स्पून जीरा एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून राई, दो कटिवी लाल या हरी मिर्ची और दो कटिवे टमाटर और यहाँ पे मैंने एक बॉल इमली का पल्प ले लिया है जिससे हमारा सामबर खटा बनेगा आईए सबसे पहले दाल चड़ा लेते हैं, इसके लिए मैंने कुकर में दो टेबल स्पून ओईल डाल दिया है अब हम इसमें जीरा आइट कर देंगे, हल्दी डाल देंगे, अब हम इसमें दाल डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक डाल के हम इसे सीटी लगाने के लिए छोड़ देंगे हम इसे तीन विसल लगा लेंगे जब तक दाल में विसल आती है, तब तक हम नारल की चटनी बना लेते हैं इसके लिए मैंने यहां पे फ्रेश कोकुनट ले लिया है, भुनेवे चने ले लिये हैं और एक बाउल धाई ले ली है और एक हरी मिर्ची ले ली है अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल के इन तीनों को मिक्सर में पीस लेंगे आईए अब हम इडली का बाटर बना लेते हैं यहां पे मैंने धाई सुग्राम सूजी ले ली है और एक बाउल धाई ले लिया है अब हम सूजी में एक टेबल स्पून नमक डाल देंगे अब इसमें धाई डाल कर हम इसका बाटर बना लेंगे अब हम इसमें पानी आड़ करकर बैटर त्यार कर लेंगे यहां पर मैंने इडली का पॉट में पानी डाल कर स्टीम होने के लिए रख दिया है देखिए अब ये इडली का बैटर त्यार हो चुका है अब हम इसमें एक पाकेट इनो डाल देंगे जिससे हमारी इडली फूल जाएगी अब हम इडली मौल्ड की अच्छे से ओल से ग्रीजिंग कर लेंगे अब हम इसमें इडली वाला तयार हुआ बैटर हम इसमें डाल देंगे अब हम इने स्टीम होने के लिए इडली के पॉट में पांच मिनिट के लिए डग देंगे देखिए अब इसमें पानी बॉइल हो चुका है अब हम इसमें इडली के मोल्ड स्टाल देंगे और इसे अब हम धकन से धक कर पांच मिनिट के लिए स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे इसे हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है आईए अब हम सांबर का मसाला तयार कर लेते हैं इसके लिए मैंने फ्राइंग पान में दो टेबल स्पून ओई ले लिया है अब हम इसमें एक टेबल स्पून जीरा डाल देंगे दो साबत लाल मिर्च डाल देंगे अब प्यास आड़ कर देंगे अब हम इसमें हरी मिर्ची डालकर अनियंस को थोड़े देर सौफ्ट होने देंगे अब हमारी डाल रेडी हो चुकी है अब हम इसमें मसाला तयार करके डाल देंगे अब हम इसमें टमाटर आट कर देंगे अब हम इसे पका लेंगे अब हम इसमें नमक हल्दी लाल मेच सामबर मसाला टाल देंगे अब हमारा ये मसाला रेडी हो गया है अब हम इस पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे यहाँ पे हमारी इडली रेडी हो चुकी है हम इस पे नाइफ टाल की चेक कर लेंगे अगर ये चिपक नहीं रही है तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी इडली बन चुकी है अब आप इसका गैस आफ करके बाहर निकाल दीजिए हमने जो मसाला रेडी किया था वो हमने इसमें डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे अब हम इसमें इमली का पल्प आड़ कर देंगे हमने यहाँ पे इडली निकाल ली है अब इसे हम थोड़ा सा कूल डाउन होने के लिए रख देंगे फिर हम इसे प्लेट्स में निकाल लेंगे अगर आपकी सामबर गाड़ी बनी है तो आप इसमें थोड़ा और इमली का पल्प आट कर सकते हैं अब यहां पे हमारी सामबर रेडी हो चुकी है अब हम इडली इस तरीके से निकाल लेंगे और प्लेट में सर्फ कर देंगे सामबर में एक उबाल आने पर हम इसे इसका ग्यास बंद कर देंगे मैंने इसमें राई का छोक लगा दिया है सामबर में उबाल आ चुका है दीजिये गर्मा गर्म हमारी इडली और सामबर और नारल की चटनी वेडी है आप भी इसे ट्राइ करें और इसका मजा ले थांक यू फर वाचिंग दिस वीडियो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चानल